नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं साक्षी पांडे। TEQIP यानी कि technical education quality improvement programme, इस प्रोग्राम के तहत केंद्र सरकार ने इन तमाम IITians, NITians को राज्य के अलग-अलग कोने में कार्यरत किया था। इनका काम इतना था कि देश की तकनीकी शिक्षा जहां-जहां कमज़ोर है वहां की गुणवत्ता बढ़ानी है। लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे तमाम ऐसे IITian, IITians, इतने पढ़े पढ़े लिखे लोग, इतने अच्छे अच्छे कॉलेजेस से पास आउट शिक्षक यहाँ सड़कों पे ऐसे धरना दे रहे हैं। इनकी मांग क्या है, क्या कुछ अपडेट है? क्योंकि आज से महज पाँच दिन पहले हम यहाँ पे मौजूद थे, इनसे बातचीत की थी, शिक्षा मंत्री से जो भी इनकी बात हुई थी, जो भी इन्हें आश्वासन दिया गया था, उस मामले पे हमारी बात हुई थी। आइए जानते हैं इस पूरे मामले पे लेटेस्ट अपडेट क्या है।
जी मैडम, जैसा कि सभी के संज्ञान में है, पिछले तकरीबन एक माह से हम सभी लोग यहाँ पर उपस्थित हुए हैं, अपनी मांग शिक्षा मंत्रालय में माननीय शिक्षा मंत्री जी तक पहुँचाने का प्रयास कर रहे हैं, जिसके रिगार्डिंग पाँच सितंबर को एक मीटिंग तो हो पाई है, लेकिन मीटिंग में हमें कोई कंक्रीट आश्वासन भी नहीं दिया गया था। सिर्फ ये बोला गया था कि हम राज्यों से समन्वय स्थापित करने का प्रयास कर रहे हैं ताकि आपके विषय का पूर्ण निवारण किया जा सके।
आपको, आपको बता दें कि शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी से इनकी बातचीत हुई, काफ़ी आश्वासन दिए गए और ऐसी क्या उपलब्धियां हैं अब ये हम जानना चाहेंगे सबसे पहले तो आपसे।
अगर उपलब्धियां अगर हमारे कार्यकाल के बारे में की जाए कि हमने इन तीन सालों में क्या परिवर्तन लाए, तो जो तीन सालों में परिवर्तन लाए गए हैं वो अपने आप में अभूतपूर्व हैं। ऐसा हम नहीं, ऐसा केंद्र सरकार के द्वारा निर्धारित की गई तमाम कमेटीज़ की रिपोर्ट है। मसलन जैसे अगर मैं नाम से बात करूं तो इस पर एक नेशनल स्टीयरिंग कमेटी की मीटिंग हुई थी, एक नीति आयोग की रिपोर्ट भी है। इन सभी में बताया गया है, देश के टॉप नॉच जो एजुकेशनिस्ट हैं, दे हैव टोल्ड इट कि जो शिक्षा व्यवस्था में परिवर्तन आया है इन शिक्षकों के वहाँ जाने से वो अभूतपूर्व है। जैसे कि इन लोगों ने बहुत सारे इंडेक्स पे काम किया है, संस्थानों को एनबीए एक्रेडिटेशन दिलवाया हुआ है, गेट की क्लासेस ली हुई हैं, प्लेसमेंट का रेशियो बढ़ाया हुआ है, और जो क्वालिटी के सभी इंडेक्स हैं वो सारे को इंडेक्स जो उनके द्वारा मानक निर्धारित किए गए थे उससे एक्सीड हुए हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर इन लोगों को तीन साल की मेहनत करके जब हमने वहाँ पर भेजा और गुणवत्ता में सुधार किया है, और अगर इनको वहाँ से हटा लिया जाता है तो सिस्टम की जो गुणवत्ता है वो वापस अपनी ओरिजिनल स्थिति में लौट जाएगी और पूरे प्रोजेक्ट का जो मतलब है वो शून्य हो जाएगा।
ऐसी
जाहिर सी जाहिर सी बिल्कुल जाहिर सी बात है, विश्व में जब किसी भी देश की बात होती है तो अपनी तकनीकी शिक्षा की वजह से ही जानी जाती है। और जब इस तरह से आप वहाँ कार्यरत थे, तीन साल तक आपने इतनी मेहनत से वहाँ पे शिक्षा दी, वहाँ को, वहाँ के बच्चों को पढ़ाया, सुनने में ये भी आया है कि वहाँ आपने काफ़ी रिसर्च की, वहाँ पे फंड्स भी इकट्ठा किए जिस कॉलेज में आप कार्यरत थे। तो इस पूरे मामले में आप क्या कहेंगे, अगर तीन साल बाद इस तरह से सरकार करती है, आपकी जो मांगे हैं नहीं पूरी होती हैं, तीस सितंबर जिस तरह से आखिरी तारीख बताई जा रही है, उसके बाद से क्या प्लान है, ये सब हम सारी चीज़ें आपसे जानना चाहेंगे।
जी जी मैडम, जहाँ तक गुणवत्ता में सुधार किए जाने की बात है तो हमें माननीय मंत्री जी से लेकर के जिस भी चैनल पे हमने मिलने का प्रयास किया है वहाँ पे हमें सिर्फ तारीफ़ें मिली हैं। और ये किसी को बताए जाने की आवश्यकता नहीं है कि सिर्फ तारीफ़ों से देश नहीं चलता है। हमने काम किया है इसलिए आंख में आंख डाल करके हम बात कर सकते हैं, और जब हम बात करते हैं तो हमें बताया जाता है कि आपने तो बहुत अभूतपूर्व कार्य किया। लेकिन अगर हमने अभूतपूर्व कार्य कर दिया है और जैसा कि आपने हमारे बारे में विज़न देखा था और उसके रिगार्डिंग एक एमओयू भी साइन किया था कि तीन साल के सक्सेसफुल कंप्लीशन के बाद जो वेल परफॉर्मिंग फैकल्टीज़ होंगे उनको राज्य सरकार के जो सिस्टम्स हैं उनका एक अभिन्न अंग बना दिया जाएगा, तो उस विषय पे अमल नहीं हो पाना ही हमारे लिए आज की तारीख में सबसे दुखद जो है वो स्थिति है। इसके रिगार्डिंग हम एक महीने से खड़े हुए हैं। अगर बात की जाए कि तीस सितंबर की, जो कि बहुत ही निकट है, तो उसमें चूंकि अभी बहुत ही शांतिपूर्ण ढंग से अपना पक्ष रखने के बाद भी हमारी बात को सही तरीके से वहाँ तक सुना नहीं जा सका है और हमें इस पर कोई ना आश्वासन मिला है, महज एक रोड का फासला है हमारे और वहाँ पर बैठे हुए सक्षम अधिकारियों के बीच में, लेकिन हमारे से अभी तक उनकी कोई मीटिंग नहीं हुई है। तो इसी रिगार्डिंग हम सभी लोगों ने मिलकर के यह तय किया है कि अभी अगर हमारी बात इस तरह से नहीं सुनी जा रही है तो हम 25 तारीख से भूख हड़ताल पर सभी लोग जा रहे हैं, जब तक कि माननीय मंत्रालय में जो सक्षम अधिकारीगण हैं उनके द्वारा हमारी बात को सुन करके हमारे विषय का निराकरण नहीं कर दिया जाता है।
तो आप देख सकते हैं इन्हें कितना भरोसा है, कितना इन्हें आश्वासन जो दिया गया है, इन्हें पूरा भरोसा है कि तीन साल तक इन्होंने जितनी भी मेहनत करी है उसका फल इन्हें ज़रूर मिलेगा। क्या बात हुई है आपके शिक्षा मंत्री से और अब क्या प्रोग्रेस आपको दिख रहा है?
शिक्षा मंत्री से ये बात हुई है कि हमारे बारे में कुछ करे। हम जो भी लिखा हुआ था प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन प्लान में कि सस्टेनेबिलिटी प्लान बनी जाएगी, हम बहुत बार मिल चुके हैं उन्हें, तो उन्होंने ये बताया हम कुछ कर रहे हैं, बट वो कुछ कर रहे हैं ये तो नेता वाली बात हो गई ना। एक्चुअल हमें पेन एंड पेपर में कुछ दिख नहीं रहा है और ऑफिशियल्स बोल रहे हैं जब तक फंड एलोकेशन नहीं होंगे तब हम कुछ नहीं कर सकते। तो हम इसी बातों पर हम कुछ कर रहे हैं, इसके ऊपर भरोसा करके हम अपनी लाइफ को स्पॉइल तो नहीं कर सकते हैं।
ये मैं आपसे जानना चाहूँगी, तीन साल आप वहाँ पे कार्यरत रहे तो तीन साल में क्या-क्या बदलाव, क्या सुधार आपने देखा?
तीन साल नौ महीने।
तीन साल नौ महीने, दे-, देख सकते हैं आप, तीन साल नौ महीने आईआईटी, एनआईटी इतने अच्छे अच्छे कॉलेजेस से पढ़े हुए पास आउट ये सारे शिक्षक तीन साल नौ महीने इन्होंने दिए हैं। उसके बाद से जब ऐसा हो तो जाहिर सी बात है अच्छा तो नहीं लगता है। तो तीन साल में सुधार क्या देखें आपने, ये सबसे पहले आप बताइए।
फर्स्ट ऑफ ऑल जो भी मैं राजस्थान में एमबीए में कार्यरत हूँ, वहाँ की कॉलेज, वो जो कॉलेज है वो जीरो एडमिशन जोन में जाने वाली थी। वहाँ पे टीचर स्टूडेंट फैकल्टी रेशियो बहुत ही कम है। हमारे आने से बहुत सुधार हुआ है। स्टूडेंट्स का जो भी गेट क्वालिफाइंग रेशियो वो बढ़ा है और भी बहुत सारे सुधार हुए जो हमारे रिपोर्ट कहता है। तो बस यही कहना चाहूँगी, अगर इतना सा सब कुछ हुआ है तो फिर क्यों?
इतना सब कुछ होने के बाद भी जैसे ये बता रहे हैं कि इनके जाने के बाद से इतना सारा सुधार देखने को मिला, आपसे जानना चाहेंगे क्या सरकार का कोई भी राज्य का प्रतिनिधि आपसे यहाँ बातचीत करने आया था?
नहीं मैम, कोई नहीं आया।
कोई भी प्रतिनिधि यहाँ पे इनसे बातचीत करने के लिए नहीं आया। यहाँ पे इतने सारे लोग मौजूद हैं। तीस सितंबर के बाद से क्या कुछ आपका क्या प्लानिंग है? अगर आपकी मांगें नहीं पूरी हुई तो क्या किया जाएगा, क्या सोचा है आपने?
हम क्या बैठे रहेंगे? हमारा तो वैसे भी तीन साल का जो जो मेन टाइम था जहाँ पर हम मेहनत कर सकते थे, किसी और जॉब के लिए जा सकते थे, वहाँ हमने यहाँ इंस्टीट्यूट को उनकी जो क्वालिटी को इम्प्रूव करने में अपना समय दे दिया है। अब हमारे पास समय नहीं है। अब हम सरकार से यही चाहते हैं कि हमारे लिए कुछ कुछ सोचें वो।
जाहिर सी बात है, आपको ये भी बता दें इनमें से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो दूसरी दूसरी अन्य जगहों से इनको नौकरी के ऑफर थे, अच्छी अच्छी जगहों से इन्हें नौकरी के ऑफर थे। विदोष विदेशों में भी काफ़ी सारे लोग यहाँ पे कार्यरत थे और वो नौकरियाँ छोड़ के ये देश की तकनीकी शिक्षा, जिस राज्य में तकनीकी शिक्षा कमज़ोर है वहाँ के बच्चों को ये पढ़ाने गए थे, वहाँ की तकनीकी शिक्षा में सुधार लाने गए थे। आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो पूरा मामला है, आप देख रहे हैं इतने दिनों से आप यहाँ बैठे हुए हैं, तो कितनी उम्मीद इस समय नज़र आ रही है आपको कि इस पूरे मामले पे सरकार कुछ ना कुछ ज़रूर करेगी और वापस से जो है आप अपने काम पे लौट जाएंगे?
मैम, मुझे ऐसा लगता है कि जिस हिसाब से सरकार हमको आश्वासन दे रही है और जो सरकार का विज़न है, ऑब्वियसली सरकार को इस पर काम करना चाहिए। और लेकिन अभी लेकिन रिटर्न पे कुछ नहीं आया है और सरकार सिर्फ बोल रही है कि हम बात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं और हमारे आखिरी के आठ दिन बचे हुए हैं। जहाँ तक आपने कहा कि हमारे फ्यूचर का क्या सवाल होगा तीस सितंबर के बाद, तो आपको बता दूं मैम कि हम लोग वो स्टूडेंट हैं, वो फैकल्टीज़ हैं जो आई I T N I T से पास आउट है और हम लोगों पे प्रधानमंत्री जी ने विश्वास हम लोगों पे किया था क्योंकि उनको लगता है कि हम कैपेबल इनफ है देश की जो टेक्निकल शिक्षा की जो गुणवत्ता है जो गिर रही थी उसको मेंटेन करने के लिए और उसको हाई करने के लिए हम सक्षम है। तो जब हम हम
नहीं, जाहिर सी जाहिर सी जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है। आपको नहीं लगता यहाँ पे सरकार की गलती है? कुछ ना कुछ सरकार की कमियां यहाँ पे उजागर होके आ रही है कि तीन साल तक, तीन साल नौ महीने जैसा कि मैम ने बताया कार्यरत थे आप, उसके बाद से इस तरह से होना, फंड्स खत्म हो जाना, इस तरह की बार बार जो है इस तरह से वो एक्सक्यूजेस दे रहे हैं लगातार, तो आपको क्या लग रहा है ये पूरा मामला कुछ अलग सा नहीं दिखता नजर आ रहा?
मैम हम खुद कंफ्यूज्ड हैं क्योंकि मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री जी का विजन बहुत अच्छा था तो ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया और वो बोलते हैं कि गुरु को सर्वोच्च स्थान देना चाहिए हमारे सोसाइटी के अंदर, और आज उन्हीं के ऑफिशियल्स के सामने गुरु जो हम फैकल्टीज़ हैं हम भूख हड़ताल पे जाने की बात कर रहे हैं। हम 25 तारीख से कंटिन्यूस भूख हड़ताल पे रहेंगे जब तक हमारी मांगें नहीं मानी जाती। तो अगर गुरु दक्षिणा में हमको भूख हड़ताल मिलनी थी तो शायद हमने फिर यही हम डिज़र्व करते थे, और जो मोदी जी ने जो विजन के साथ हमको लाया था तो या तो सर जो उन्होंने ट्वीट करके बोला है कि टेक्यू प्रोजेक्ट एक सक्सेसफुल प्रोजेक्ट है, तो या तो वो गलत है और या फिर ये जो भूख हड़ताल है ये गलत है। तो आप मैं सरकार से यही दरख्वास्त करूंगा, फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि हम लोग बैठे हैं, हम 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 लोग यहाँ पर बैठे हैं और हम हम आप ही के द्वारा चयनित लोग हैं और हम आप ही के अडॉप्टेड लोग हैं। आप ही ने हम पे विश्वास किया था कि ये लोग गुणवत्ता मेंटेन करेंगे। तीस तारीख के बाद में हमारा कुछ नहीं, हमने चार साल ऑलमोस्ट चार साल इस इस संस्था को दिए हैं, अपनी संस्था को, स्टेट को दिए, राज्यों को दिए हैं। जब हम उनकी गुणवत्ता सुधार सकते हैं तो हमारा तो हम कर सकते हैं, लेकिन हमारे जो चार साल जो हमने मेंटेन किए वो वापस धरातल में ना आ जाए, वो चीज़ मेंटेन रहे, यही दरख्वास्त है सरकार से।
इतने अच्छे कॉलेजेस से पास आउट शिक्षक जब भूख हड़ताल पे जाने की बात करें, प्रधानमंत्री को वो कह रहे हैं हमारे गुरु हैं, प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री का विजन सबसे बड़ा इस समय बता रहे हैं वो। आइए इसी मामले पे और जानकारी लेते हैं, हम तमाम लोगों से बातचीत करते हुए आपको दिखाएंगे। आपसे जानना चाहेंगे कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में जो एमओयू साइन हुआ था उस पे क्या है प्रोग्रेस और क्या था, क्या है वो एमओयू जो साइन हुआ था?
एमओयू में ये लिखा गया था कि अगर आप तीन साल जब तक प्रोजेक्ट ख़त्म नहीं होता है तब तक अगर आप कंसिस्टेंटली अच्छा काम करोगे तो स्टेट गवर्नमेंट आपको एब्जॉर्ब कर लेगी, रिटेन कर लेगी। अब यहाँ पे सभी लोगों का हर साल अप्राइजल होता है, उसका क्राइटेरिया भी बनाया हुआ है, रिसर्च से लेके हर चीज़ उसमें डाली गई है। उसके बाद उन इंक्रीमेंट भी दिया गया है, हर किसी को उस तरह से इंक्रीमेंट दिया गया है। उसमें एक और क्लॉज था मैडम कि अगर आपको मिनिमम एक परसेंट अगर इंक्रीमेंट नहीं मिला तो आप नौकरी से बाहर होंगे। तो जाहिर सी बात है सबको, हर किसी को इंक्रीमेंट मिला है। अब ऐसी स्थिति में स्टेट गवर्नमेंट की
नहीं, नौकरी से आप जिस तरह से कह रहे हैं नौकरी से बाहर होंगे, तो नौकरी से तो इस तरह से भी हाथ धो रहे हैं।
नहीं, ये तो एक साल जो पहला प्रोबेशन पीरियड नहीं बोलेंगे उसको, लेकिन एक साल जो था जो हमें दिखाना था,
तो ऐसे काफी सारे लोग थे जो प्रोबेशन पीरियड के दौरान बाहर हुए थे।
नहीं एक भी नहीं हुआ क्योंकि उनकी प्रोग्रेसिव ऐसा रहा। जब भाई बंदे एनआईटी आईआईटी से आए हुए हैं, अच्छा ट्रेंड उन्होंने ही किया हुआ है,
देखिए यहाँ पे दर्शकों को मैं बता दूं, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, इनो, इनका जैसा मानना, इनका जैसा कहना है कि एक भी एक भी ऐसा शिक्षक नहीं था जो कि बाहर निकाला गया था।
एक भी बंदा नहीं।
जिस तरह से ये बता रहे जो एमओयू साइन हुआ था उसमें टेम्पररी पीरियड का जिक्र इन्होंने किया है।
हाँ, तो अब रिस्पॉन्सिबिलिटी आ रही है स्टेट पे कि हमने तो काम किया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमें रिक्रूट करके दिया, काम भी हमने अच्छा दिया। आपके बीओजी जो है, बीओजी के चेयरमैन से लेके हर कोई बोल रहा है, नीति आयोग का रिपोर्ट भी बोल रहा है कि आपने अच्छा काम किया, आप बैकबोन हो, आपके वजह से यहाँ पे एजुकेशन की शुरुआत हुई है। तो ऐसे स्थिति में स्टेट गवर्नमेंट ने जो इनिशिएशन लेना चाहिए था एब्जॉर्प्शन का, वो नहीं हुआ, वो नहीं लिया।
आपको, आपको लगता है कि क-, जिस किसी भी राज्य का प्रतिनिधि आना चाहिए था, यहाँ पे आके बातचीत करनी चाहिए थी, जो पूरा मामला है जानना चाहिए था, सुलझाना चाहिए था?
नहीं, यहाँ पे तो सभी स्टेट के हैं, तो स्टेट को अगर कहना है तो वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट ही कहेगी। स्टेट में
नहीं, अगर प्रतिनिधि आके बातचीत करे तो उसमें क्या गलत?
नहीं, हम तो वैसे मिले ही हैं वहाँ पे, वहाँ से हमें रिप्लाई नहीं मिला, इसीलिए तो हम यहाँ पे आए हुए हैं। हम तो बिहार से हैं, हम बहुत बार मिले हैं डिपार्टमेंट में।
तो आपका मानना है कि जो भी हल निकाले वो केंद्र सरकार द्वारा निकाला जाए।
जो भी है, हम तो जैसा रिक्रूटमेंट हमारी इन्होंने की हुई है और हम उनके पास जब जा रहे हैं कि भाई हमारा देखिए, तो वो डिनाई कर रहे हैं, डिनाई के मूड में।
तो यहाँ जैसा आप देख सकते हैं, इनके हाथ पे जो, इनके हाथ में जो प्ले कार्ड है उस पे लिखा हुआ है, मोदी जी हमें यकीन है बेहतर कार्य करने वालों की इज्जत होगी एवं सुरक्षित भविष्य मिलेगा। तो कितना सुरक्षित भविष्य मिलेगा ये खुद ही यहाँ इस समय जो यहाँ सिनेरियो है, पूरे इतने सारे लोग जो यहाँ आपको दिख रहे हैं, तकरीबन 1500 से ऊपर यहाँ पे पास N I I I T N, N I I T Ns यहाँ पे मौजूद होंगे।
हम लोग का मैम जो रिक्रूटमेंट हुआ था उसमें एक पॉलिसीज थी पीआईपी इम्प्लीमेंटेशन प्लान। उस इम्प्लीमेंटेशन प्लान में ये था, राज्य सरकार और केंद्र सरकार मिलकर एक ऐसा प्लान, सस्टेनेबिलिटी प्लान बनाएगी जिसके बाद जो भी वेल जो भी फैकल्टीज़ है उनको एब्जॉर्ब किया जाएगा, ना कि राज्य सरकार के द्वारा ना ही केंद्र सरकार के द्वारा अभी तक कोई सस्टेनेबिलिटी प्लान पे वर्क किया गया है। और ये एक एमओयू और इम्प्लीमेंटेशन प्लान में साफ साफ निर्भर था कि इस प्रोजेक्ट पीरियड के एंड के बाद राज्य सरकार एक कॉलेज के साथ मिलके और केंद्र सरकार के साथ एक प्लान बनाना है। वो प्लान अभी तक इम्प्लीमेंटेशन प्लान जो कि टेक्यो फैकल्टीज़ को सस्टेन करेगा, वो प्लान अभी तक बनाया ही नहीं गया है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सरकार की कितनी सारी जो है कमियाँ उजागर होकर आ रही हैं। साथ साथ पे, साथ साथ में आपको ये भी बता दें कि जिन जिन राज्यों में ये कार्यरत थे, क्या वहाँ पे जो स्टूडेंट्स मौजूद थे, क्या उनका नैतिक अधिकार नहीं है कि उन्हें इतने, अ, जो शिक्षित लोग हैं वो उन्हें पढ़ाएं? क्या उनका नैतिक अधिकार नहीं है कि उनको भी आगे चल के अच्छी नौकरियाँ मिले? आपका क्या कहना है इस पूरे मामले में?
देखो, जहाँ तक कहना है, यहाँ पे 30 सितंबर को हम लोगों की नौकरी जा रही है। यहाँ पे सारे लोग आईआईटी से पढ़े हुए हैं, मोस्ट ऑफ 40% फैकल्टी पीएचडी है और बाकी लोग पीएचडी कर रहे हैं कि इसी प्रोजेक्ट के द्वारा या तो किसी आईआईटी में या, या किसी एनआईटी में।
तो जहाँ तक 30 सितंबर के बाद की बात है कि 30 सितंबर के बाद का भविष्य होगा, इसमें बेकार कोई नहीं होगा। लेकिन जो हमने, हमारे ऊपर सरकार ने करोड़ों रुपए खर्च किए हैं, किस एक एक फैकल्टी पे एक एक करोड़ रुपए से ज़्यादा का खर्च हुआ है सरकार के द्वारा। तीन साल में हमें ट्रेनिंग दी गई है, फ्यूचर स्किल के लिए ट्रेनिंग दी गई है, डेटा साइंस की ट्रेनिंग दी गई है। आईआईटीज में हमने बहुत सारी ट्रेनिंग की है कि आगे हम शिक्षा की गुणवत्ता को कैसे, जो हमारी बहुत ख़राब स्थिति में है टेक्निकल एजुकेशन, उसको ऊपर ले जाने के लिए हमको ट्रेनिंग दिया गया और उस ट्रेनिंग का नतीजा रहा कि हमारा जो आउटपुट आया है वो बहुत बेहतर हुआ है। बहुत सारे कॉलेजों की स्थिति इतनी ख़राब थी, जैसे बिहार में गया इंजीनियरिंग कॉलेज, वहाँ पे स्थिति ये थी कि ज़्यादा से ज़्यादा फैकल्टी हमारी टीक्यूब की फैकल्टी है, केवल एक प्रिंसिपल को छोड़ करके बाकी सारी फैकल्टी टीक्यूब की ही है कि वहाँ एचओडी भी टीक्यूब फैकल्टी का है। अगर हम लोग चले जाएंगे तो क्या कॉलेज बंद कर दिया जाएगा? केवल एक प्रिंसिपल साहब पूरा कॉलेज चलाएंगे? अगर ऐसा नहीं है तो फिर हमें 30 सितंबर के बाद रिटेन क्यों नहीं किया जा रहा है? केंद्र सरकार ने बहुत सारे लेटर भी भेजे हैं, लेकिन केंद्र सरकार और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में जो कम्युनिकेशन गैप है और वो क्यों है, ये हमें अभी तक नहीं पता चला है। केंद्र सरकार हमें आश्वासन भी इस समय तो कोई पूर्ण आश्वासन दी भी नहीं है, केवल बातचीत चल रही, कह रहे हैं बातचीत कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, आपने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन अभी तक हमने कोई प्रोग्रेस ऑब्जर्व नहीं की है।
ठीक है, जिस तरह से आपने देखा इन्हें बताते हुए कि कोई भी प्रोग्रेस इन्होंने इस समय जो है नहीं देखी है, कोई भी प्रोग्रेस जो है नोटिस नहीं की गई है। साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि कितनी मेहनत से, कितने अच्छे अच्छे कॉलेजेस से, कितनी रिसर्च करके, और हालत भी साथ ही साथ इन्होंने बताई, बिहार की बात कर रहे थे, गया की बात कर रहे थे ये, कि क्या हालत है इस समय और कितनी ज़रूरत है वहाँ की तकनीकी शिक्षा में सुधार लाने की। वहीं आगे चलते हैं और बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं और लोगों से भी कि क्या है पूरा मामला।
देखिए मैम, आपको सभी लोगों ने बताया कि हम लोग कितने क्वालिफाइड हैं। कोई भी सरकार, चाहे वो राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो, ये नहीं कह सकती ये अनक्वालिफाइड नॉन क्वालिफाइड लोग हैं। हमारे लोगों की जो शिक्षा है वो देश के सबसे प्रतिष्ठित संस्थानों से हुई है और सभी ने इन पौने चार सालों में या लगभग चार सालों में जो काम किया है उसकी तारीफ़ हर किसी ने करी है। स्थिति ये है कि हम लोग पिछले 22 दिनों से दिल्ली की सड़कों पर हैं। कभी शास्त्री भवन बैठते हैं, कभी मंडी हाउस बैठते हैं। ज़िंदगी में कभी नहीं सोचा था कि हमें इस तरीके से बैठना पड़ेगा। अब परेशान होके, क्योंकि हमारे जॉब जाने को केवल आठ दिन बचे, आज बाईस हो गई है, तीस हमारा लास्ट वर्किंग डे है। हमारे और साथी केवल इसलिए नहीं आ रहे हैं कि वहाँ पे उनको इंटेंशनली कॉलेज वालों ने ज़्यादा वर्कलोड दे दिया है, लेक्चर ज़्यादा दे दिए हैं, तो वो उन चीज़ों में फंसे हैं, क्योंकि हमारी वो भी नैतिक जिम्मेदारी है।
नहीं, बिल्कुल सही बात। मेरा एक सवाल है आपसे कि ऐसा तो है नहीं, बहुत सारे इंजीनियर्स आपके आसपास होंगे, आप जानते होंगे, आपके घर में भी कोई मौजूद होगा जो इंजीनियर बनने की तैयारी कर रहा होगा या आई आई I T N I T में एडमिशन लेने की तैयारी कर रहा होगा, तो उनका क्या सवाल नहीं आता है आपसे? ये सब देखने के बाद ये पूरा मामला, जाहिर सी बात है आपके घर में सबको पता होगा, आसपास आपके जो दोस्त हैं उन्हें ये पूरा मामला पता होगा, क्या उनके सवाल नहीं आते हैं आपसे?
उनके भी सवाल आते हैं जो सरकारी पदों पर लोग हैं ना, अनऑफिशियली वो भी कहते हैं कि क्या हो रहा है सिस्टम को, ये वो भी बोलते हैं। हमारे घर वाले चिंतित हैं, और क्यों नहीं चिंतित होंगे? सुबह से लेकर शाम तक हम भूखे प्यासे यहाँ पे पड़े हुए हैं, चिंतित रहेंगे। और दूसरा ये है कि अपने जीवन के चार महत्वपूर्ण साल इसमें दिए हैं हमने, चार महत्वपूर्ण साल। जो साथी मेरे साथ मेरे कॉलेज से पास आउट थे उस वक्त वो सात लाख पे ज्वाइन करिए एलपीए जो उनका था एनम उनका पैकेज, आज वो पंद्रह लाख पे हैं। हम लोगों ने आठ लाख पे ज्वाइन किया, सरकार के लिए बेहतर काम किया, हम आठ लाख से आठ लाख पचास हज़ार गए और उससे सीधे जीरो आ रहे हैं। जबकि हम ऐसा नहीं हमारी ज़रूरत नहीं सिस्टम को, हमारी ज़रूरत है। यहाँ पे कई हमारे साथी हैं जो उन कॉलेजों के प्रिंसिपल हैं, उनके एच ओ डीज़ हैं, कई ऐसे डिपार्टमेंट हैं जहाँ केवल टिके फैकल्टी ही हैं। तो शिक्षा भाड़े पे नहीं चल सकती, तीन सौ रुपये घंटे पे, चार सौ रुपये घंटे पे नहीं चल सकती। क्वालिटी इंप्रूवमेंट एक सतत प्रक्रिया है। जिन लैबों को हमने एक करोड़ में बनाया है वो आप किसी तीन सौ रुपये घंटे, चार सौ रुपये घंटे के हाथ में देने वाले हैं, क्या होगा और उसका उद्देश्य क्या था? तो हम और इसी के लिए देखिए, हम लोग अध्यापक लोग हैं, हम जिन संस्थानों से जुड़े हैं तो हम कुछ भी करेंगे तो हम हमारे मन में एक ख्याल आता है कि उनके उन उनको ऐसा ना सुनना पड़े कि आपके छात्र ऐसा कर रहे हैं। तो हम बिल्कुल गांधीयन फिलॉसफी फॉलो करते हुए प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और परसों से, मतलब परसों नहीं, पच्चीस तारीख के बाद हम लोग अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पे जा रहे हैं। हम लोगों का चयन कोई पिक एंड चूज नहीं था, प्रॉपर गवर्नमेंट के पास पॉलिसी थी। सेंट्रल गवर्नमेंट ने राज्यों से पूछा कि आपको कितनी फैकल्टी चाहिए, वरना दिल्ली में बैठे हुए व्यक्ति को आसाम के किसी कॉलेज के किसी डिपार्टमेंट में कितनी फैकल्टी चाहिए उसको ये आइडिया कैसे? इसका मतलब एक प्रॉपर पॉलिसी के तहत ये किया गया था। इसी के तहत उनको ये भी पता था कि अगर ये प्रोजेक्ट ख़त्म होता है और इनका एब्रप्ट टर्मिनेशन होता है फैकल्टीज़ का, तो जो भी किया धरा है तीन साल, तीन साल या चार साल में, वो ज़मीन पे आने वाला है। इसी को चिंतित होते हुए, इसी पे चिंतित होते हुए उन्होंने प्रोजेक्ट के जो प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन प्लान होता है किसी भी प्रोजेक्ट का, उसमें लिख रखा है कि तीन सालों के बाद राज्य सरकारें और केंद्र सरकार मिलकर एक कोई प्लान बनाएगी जिससे उन लोगों को सुरक्षित भविष्य दिया जा सके। स्थिति यह है कि तीन साल हमारे सितंबर बीस में ख़त्म हो गए थे, उसके बाद कोविड को देखते हुए गवर्नमेंट ने छः महीने का एक्सटेंशन दिया।
मार्च थर्टी फर्स्ट को ये ख़त्म हो रहा था, उसके बाद हम लोगों को जंतर मंतर आना पड़ा। हम लोगों की जो भी हमारे प्रयास थे उसके ऐसे गवर्नमेंट ने हमारी मंत्रियों, मंत्री जी से, तत्कालीन शिक्षा मंत्री जी से मुलाकात हुई, उन्होंने छः महीने का एक्सटेंशन दिया। और ये एक्सटेंशन देते वक्त उनका ये कहना था कि हम आपको जो एक्सटेंशन दे रहे हैं ये नॉर्मल एक्सटेंशन नहीं है, ये छः महीने का नहीं, हम तीन महीने का आपको दे सकते थे, लेकिन आपको छः महीने का इसलिए दे रहे हैं कि राज्यों के साथ कम्युनिकेशन करके हम किसी पॉलिसी पे काम कर सकें। और दूसरा, हम आपको ये वचन देते हैं कि आपको दोबारा दिल्ली इसके लिए नहीं आना पड़ेगा। और वो सारी चीज़ें नल एंड वॉइड हैं। हम फिर से हैं यहाँ पे, और इस बार तो पूरा महीना सा हो गया है।
तो अभी आपने देखा इनकी तमाम प्लानिंग है, इन अब सात दिन रह गए हैं, महज एक हफ्ता रह गया है और भूख हड़ताल तक पे उतर आए हैं ये सारे शिक्षक, ये सारे प्रोफेसर्स। आगे के लिए क्या सोचा है? तीस सितंबर के बाद नहीं अगर सरकार ने सुनी आपकी गुहार, उसके बाद से क्या प्लान है?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी ने आप आपने हमेशा ये सुना होगा कि आप हमसे इस माध्यम से कनेक्ट हो सकते हैं, आप हमसे इस माध्यम से कनेक्ट हो सकते हैं। My G O V dot in, P M O का ऑफिशियल ऐप, पी एम ओ की वेबसाइट पे जाके, पी एम ओ के ईमेल आईडीज़, पी एम ओ के एड्रेस पे हम लोग कम से कम पाँच हज़ार लेटर्स लिख चुके हैं, कम से कम दस हज़ार ईमेल भेज चुके हैं, और हर दिन अस्सी पचासी हज़ार हम ट्वीट कर रहे हैं हर दिन।
और ट्विटर पे भी कोई जवाब नहीं, कोई रिप्लाई नहीं, किसी का भी नहीं।
नहीं, ट्विटर पे ठीक है, ऑफिशियल्स लोग ट्विटर पे जवाब नहीं देते हैं। हंसने वाली बात यह है कि उन तक हमारी बात ही नहीं पहुंच रही है। अस्सी हज़ार ट्वीट
नहीं, मैं मेरा सवाल ट्वीट के बाद से भी जवाब नहीं, किसी तरह से उन्होंने आप तक पहुंचने की कोशिश या कोई भी संपर्क साधने की आपसे कोशिश नहीं की गई?
नहीं, बिल्कुल कोई मतलब ये साधने की कोशिश नहीं करेगी संपर्क। और इसी बात का दुख है हमें। हम लोग सभी लोग जितने भी यहाँ पे लोग हैं, सबको ये विश्वास है कि जिस दिन ये मामला माननीय प्रधानमंत्री जी के संज्ञान में आ जाएगा, उस दिन हमें सॉल्यूशन मिल जाएगा।
आपको क्या सच में लगता है कि प्रधानमंत्री जी के संज्ञान में ये पूरा मामला नहीं है?
हमें हंड्रेड परसेंट, क्या मैं फाइव हंड्रेड परसेंट बोल सकता हूँ, उन तक हमारी बात पहुँची नहीं है, क्योंकि
नहीं तो जल्द से जल्द आपकी पूरे मामले का कोई ना कोई निवारण जरूर निकाला गया होता।
हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट वो टेक्निकल फ्रेंडली पीएम है। उनको अक्सर आप देखें आईआईटीज़ की मीटिंग करते हैं, आईआईटीज़ के बेस्ट प्रोजेक्ट को वो जो स्क्रीनिंग होती है उसमें वो रहते हैं। तो हम कैसे मान लें कि जो जिस संस्था की वो तारीफ़ कर रहे हैं और जिस संस्था से, उसी संस्था से हम लोग पढ़े हुए हैं, हम रोड पे हैं और हमें समाधान नहीं देंगे।
पर ये हम कैसे मान लें कि प्रधानमंत्री तक बात नहीं पहुंची होगी? आप खुद यहाँ पे कह रहे हैं पचास से ऊपर आपने ट्वीट किए, किसी ना किसी तरह से आपने उनसे संपर्क साधने की कोशिश की, किसी ना किसी तरह से पहुंचने की कोशिश की। खुद कह रहे हैं कि आप रोड के इस पार बैठे हुए हैं, तमाम कोशिशें आपने कर ली, भूख हड़ताल तक पे जाने की बात हो रही है। उसके बाद से छः महीने पहले भी यही सिनेरियो हमने देखा गया था, उसके बाद से आज भी इतने सारे दिन हो गए हैं, आपको सच में ये लग रहा है कि प्रधानमंत्री तक बात नहीं गई है?
हंड्रेड परसेंट अभी मैं फिर से बोलूँगा कि मुझे पूरा यकीन तक बात नहीं पहुँची है। अगर पहुँची होती तो पीएमओ बहुत एक्टिव है, वो मीटिंग के लिए बोलते। लास्ट जैसा हुआ था, पीएमओ की कॉल पे मीटिंग हुई थी हमारी, बहुत सारा हुआ था।
धर्मेंद्र प्रधान जी से क्या बातचीत हुई है?
धर्मेंद्र प्रधान जी से मुलाकात हुई, बहुत बेहतर मुलाकात हुई। उन्होंने ये उनके शब्द हैं, मैं मतलब बोलता हूँ कि अगर मुझसे पर्सनल बोला जाए तो मैं पूछा जाए आपके बारे में तो मैं कहूँगा आप लोग पिक एंड चूज़ नहीं हैं, आपको सिस्टम में होना चाहिए। लेकिन अब ये मजाक है कि जिनको करना है वो हमें बेहतर मानते भी हैं, उसके बाद भी
नहीं, ये कहने की तो बात बहुत कुछ होती है, कहने को तो बहुत सारी चीजें कही गई थी, आपसे कहने को तो तीन साल पहले ये प्रोग्राम भी लॉन्च हुआ था, लेकिन उस बाद से आप देख सकते हैं क्या चीजें हो रही हैं, किस तरह से आप यूं खड़े हो के आप बार बार आपको आना पड़ रहा है, अलग अलग राज्यों से लोग आ रहे हैं, तो कहने वाली बात मत बताइए, जो बात है इस समय आप वो बात बताइए।
बात है कि अभी तक कुछ हुआ नहीं है। बात यह है कि हम लोग रोड पे हैं, ये सच्चाई है। लेकिन फिर भी चूँकि हम लोग छात्रों को शिक्षा दे रहे हैं, हम लोग आसान्वित हैं, जो भी हम कर सकते हैं अपने बेस्ट लेवल पे, भूख हड़ताल सारी चीज़ें करेंगे, फिर भी हम आसान्वित हैं कि सुनवाई होनी चाहिए और नहीं होगी तो दुख रहेगा कि हमने सब कुछ किया, हमने बेहतर कार्य किया, हमने बेहतर प्रदर्शन भी किया जो बेस्ट वे हो सकता है, एक नारा तक नहीं लगाया और हमारी बात वहाँ तक नहीं पहुँची, ये दुख रहेगा।
तो देख सकते हैं यहाँ पे जितने सारे लोग मौजूद हैं, कितनी आशाएं हैं उनकी सरकार से, कितना आश्वासन जो जो भी दिया गया है, जो भी शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी द्वारा इन्हें बातें बोली गई हैं, जो भी आश्वासन दिया गया है, वो बातें ये सारे लोग मान रहे हैं और यही आस लगा के बैठे हैं कि 30 सितंबर यानी कि सात दिन से पहले पहले कोई ना कोई इनके लिए एक अच्छा फैसला लिया जाएगा, इनके हित में कोई ना कोई फैसला लिया जाएगा, एक ऐसा रिजल्ट निकलेगा जिनसे इन सारे लोगों को सिर्फ लाभ ही लाभ होगा। हमें पूरी उम्मीद है कि सरकार 30 सितंबर से पहले पहले कोई ना कोई इनके हित में फैसला ज़रूर करेगी। कैमरामैन सरताज के साथ Sakshi Pandey, Delhi, news world India.